नमस्कार, मैं हूं निशा और आप देख रहे हैं NJP HARYANA. लंबे इंतजार के बाद CONGRESS ने अभिनेता से नेता बने पूर्व सांसद राज बब्बर को गुड़गांव लोकसभा से अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया है, लेकिन पार्टी की मुश्किलें अभी खत्म नहीं हुई है। यह मुश्किल है टिकट के सबसे प्रबल दावेदार पूर्व मंत्री कैप्टन अजय सिंह यादव की भूमिका को लेकर। कैप्टन नाराज हैं, उन्हें अपनी अनदेखी का दुख है। अपनी नाराजगी वह एक्स प्लेटफॉर्म पर यानी ट्वीट करके भी जता चुके हैं। कैप्टन ने एक्स हैंडल पर लिखा कि मैं पार्टी के निर्णय से बंधा हुआ हूं, लेकिन हरियाणा CONGRESS के कुछ नेताओं ने पार्टी के उन जैसे वरिष्ठ नेताओं को दबाने में लगे हुए हैं। कैप्टन का इशारा पूर्व मुख्यमंत्री व सीएलपी लीडर भूपेंद्र सिंह हुड्डा की ओर माना जा रहा है। कैप्टन पूर्व में जब राज बब्बर का नाम चला था तब सीधे विरोध करने के बजाय यह कह चुके हैं कि अभिनेता को टिकट देना ही था तो कम से कम hrithik roshan व kareena kapoor को दे। उन्होंने गुरुग्राम में राज बब्बर की निष्क्रियता और उनके योगदान पर भी सवाल खड़ा किया था, लेकिन एक्स हैंडल पर लिखी अपनी बातों से कैप्टन यह जाहिर भी कर रहे हैं कि उन्हें रहना तो पार्टी के साथ ही होगा। इसी क्रम में कैप्टन के बेटे व रेवाड़ी सीट के विधायक chiranjeev rao ने 2 मई को अपने रेवाड़ी आवास पर समर्थकों की बैठक बुलाई है। इस बैठक में बड़े फैसले की बात की जा रही है। NJP की राय में चिरंजीव शायद ही पार्टी के खिलाफ जाएं, लेकिन राजनीति में कब क्या हो जाए इसका शत प्रतिशत दावा नहीं किया जा सकता। यहाँ ये बता दें chiranjeev rao लालू प्रसाद यादव के दामाद हैं। लालू ने बिहार में पप्पू यादव के मामले में राहुल गांधी की सलाह को दरकिनार किया था। ऐसी स्थिति में लालू यादव अगर अपने समधी कैप्टन अजय सिंह यादव की मदद नहीं कर पाए तो कोई आश्चर्य नहीं हुआ। वैसे भी राव दान सिंह को भिवानी महेंद्रगढ़ से टिकट देने के बाद कैप्टन की टिकट पर संकट आ गया था। कैप्टन को मलाल इस बात का है क्योंकि वह महीनों से नहीं बल्कि सालों से गुड़गांव के गांव में जनसंपर्क कर रहे थे। पिता की मायूसी अथवा नाराजगी को लेकर chiranjeev rao का रुख क्या रहने वाला है यह 2 मई को ही स्पष्ट हो पाएगा। इसी के साथ हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।